नमस्कार दोस्तों Special Education की YouTube चैनल में आप सबका स्वागात है दोस्तों आज के स्वीडियो में मैं आपको पता हूँ कि आप प्राइम मनिस्टर जो भी हमारे करेंड के प्राइम मनिस्टर है जो की नरेंदर मोदी जी है उनको आप किसी भी चीज के रिलेटेड कमप्लेइन कैसे कर सकते हैं अगर आप कोई भी सजेशन देना चाते हो या किसी की कमप्लेइन करना चाते हो तो आप डारेक्ट प्रदान मंतरी नरेदर मोंदी से कैसे कॉंटेट कर सकते हो या कैसे उन्हें किसी भी चीज के लिए कंप्लेइन कर सकते हो तो आज इस वीडियो में आपको यह स राजेशन देना है कुछ भी आपको परदानमंदरी से कॉंटैट करने तो कैसे करने तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिनन कोई टाम विश्ट किये सबसे पहले आपको गूगल पर जाना है गूगल पर लिखना है PM इंडिया PM इंडिया लिखके सर्च मारना ठीक है PM इंडिया लिखोगे तो सर्च आजएगा तो आपके सामने फॉर्स्ट जो लिंक आएगा वो आएगा ये वाला www.pmindia government.in ये वाला लिंक तो इस लिंक पर जाके आपको क्लिक कर देना ठीक है इस लिंक पर आपको क्लिक करोगे तो आपको एक website खुलेगी तो देख लेते हैं हमार पस website खुलेगी इस website पर आपको नीचे नीचे जाना है नीचे जाओगे तो यहां आपके पस दो option आएगे पहले तो मैं बता दूँ अगर आप अपनी language check करना चाहते हो English में website देखना चाहते हो तो यहां पर English में देख सकते हो Hindi में देखना चाहते हो तो यहां पर Hindi में भी देख सकते हो ठीक है मैं color change करते हैं तो Red कर ले तो अगर English में कर सकते हो, English में कर सकते हो, Hindi में कर सकते हो, हिंदी में अपर इस option पर जागी मैंने अध्यूच va bisa, यहां नीचे नीचे आओवगे, तो आपके बस दो option आते है। Share your idea, insights and thoughts अगर आप अपने idea, insights and thoughts शेर करना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करोगे अगर आप write to Prime Minister प्राइम मिनिस्टर को लिखना चाहते हो या किसी से related complain करना चाहते हो या suggestion देना चाहते हो तो आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो चलिए इस option पे हम क्लिक करते हैं यहाँ मैंने क्लिक किया, इसके बाद हमारे पास नया पेज खुलेगा नये पेज में आपके पास एक form खुल जाएगा तो आपको इस सारी details फिल करनी है, सबसे पहले यहाँ पर name में आपको अपना नाम लिखने है, इदर उसके बाद category लिखनी है, आपका gender लिखने है male, female या और कोई gender है तो वो सब लिखने है उसके बाद नीचे आएपको अपनी country फिल करनी है उसके बाद आपको अपना पूरा पूरा एडरस यहाँ पर फिल करने है, उसके बाद pin code लिखने है, फिर आपको यहाँ से अपना और सबसे most important चीज़ है यहाँ पर आपको mobile number यहाँ पर आपको अपना mobile number बिल्कुल सही लिखना है क्योंकि mobile जैसी आप अपनी complaint submit करके पूरी दर्ज करा होगे तो आपके mobile पर एक registration number आएगा ठीक है आपके mobile पर एक registration number आएगा उस registration number से आप अपनी complaint का status चेक कर सकते होगे आपने जो complaint की थी उसका status क्या है और आपको क्या reply मिला है उस registration number से तो phone number यहाँ पर आपको बहुत important है ध्यान से फिल करना है next मारा पास आता email ID फिर आपकी category आजएगी category में आप select करते हो कि आप public grievance, public grievance related complaint है suggestion देना चाते हो, feedback देना चाते हो, financial fraud या scheme से related कोई complaint दरज करना चाते हो greeting और wish करना चाते हो, appointment करना चाते हो, PM नरेंदर मोदी के साथ या फिर message या request कुछ भी आप करना चाते हो, यह सारे option में आप अपनी choice select कर सकते हो, ठीक है इसके बाद यहाँ पर इस box में आपको अपना पूरा message लिखना है, जो आपकी complaint है, suggestion वो यहाँ पर लिखना है लेकिन इसमें suggestion लिखने से पहले यह जो characters आपको दिये हुए है, यह characters आपको add नहीं करने है, अगर यह characters add करोगी तो आपकी complaint submit नहीं होगी इसके बाद next आपको क्या करना है, do you want to upload a PDF attachment, अगर आप किसी भी PDF को attachment करना चाते हो, तो yes पर क्लिक कर देना, नहीं तो no पर क्लिक कर देना, मालो आप कोई complaint करने चाते हो, उससे related आप अपना proof देना चाते हो, तो proof के लिए आप PDF जो भी proof या जो भी document है, उसको PDF में change करके upload क पर सकते हो, उसके बाद आपको यहाँ पर security capture आता है, उसको enter करना है, और उसके बाद यहाँ पर submit पर click कर देना, submit पर click करोगे तो आपके mobile number पर एक registration number आएगा, उस registration number से आपको अपना status चेक कर सकते हो, और मैं आपको यह बतातो, आपको अपनी complaint का status कैसे check करना है, तो status चेक करने का, तो आपका अपना complaint का status चेक करने के लिए दुबारा Google में जाना है, और Google में जाकर लिखना है, PG Portal status of grievance, PG Portal, या तो PG Portal लिखके search कर लेना, अगर पूरा search करना है, तो PG Portal space देगे, status of grievance लिख लेना, उसके बाद यह page आपके बास खुल के आएगा, इस page के बाद आपको इस option पर first जो option आएगा, उस पर click करना है, यहाँ पर मैंने click किया, click करने के पास आपके पास यह website खुल जाएगी, इसमें आपको अपना registration number डालना है, यहाँ पर वो registration number डालना है, जो मैंने आपको बोला था कि mobile number डंग से डालना है, वो registration number यहाँ डालना है, उसके बाद आप आपको अपना password डालना है अगर password नहीं है तो email id या mobile number डाल दो और जो security code आएगा उसको यहाँ डाल दो उसके बाद आप submit पे click कर दो तो आपका जो आपकी complaint है उसका status आपके सामने आ जाएगा तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही आशागर तो वीडियो पसंद आई होगी पसंद आए तो like कीजिए और जो भी आपकी comments है valuable feedback है मुझे comments पर जरूर बता है धन्यावाद दोस्तो आज के लिए बस इतना ही करता हूँ आपकी